तो हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट लेक्चर में अब हम लोगों को करना है थोड़ा सा, थोड़ा सा फिर से। भैया ये क्या कर रहे हो आप, FOUNDATION की बुक खोल के बैठ गए हो, इंटर का फीस दिए हम, FOUNDATION का नहीं दिए हैं। तो बेटा मेरे को पता है मैं इंटर पढ़ा रहा हूँ, तो भैया अचानक से आप trading account and profit and loss account पढ़ाने के बाद ये कहाँ से opening opening entry, transfer entry, adjustment entry, closing entry में कहाँ से पहुंच गए? ये, ये चैप्टर, ये चैप्टर तो हम कहाँ पढ़े हैं, FOUNDATION में पढ़े। तो मैं बोला यस, तुमको ये चैप्टर मैं रिवाइज कराना चाहता हूँ। वैसे तो ऑल्दो मैंने तुमको एंट्री बता दी है, लेकिन फिर भी I want to just कि मैं तुम लोगों को ये चैप्टर रिवाइज करा दूं एक बार, क्योंकि ये चैप्टर बहुत ज्यादा जरूरी है। देखो इंटर में क्या होता है, देखो FOUNDATION में क्या होता है ना, तुमको कॉन्सेप्ट पढ़ा दिए गए थे पर क्वेश्चन उतने हाई लेवल के नहीं आते, क्वेश्चन उतने हाई लेवल के नहीं आते हैं सब्जेक्टिव में। पर जब इंटर में आ गए हो ना, तो you can not expect from institute कि तुमको लड्डू खिलाए जाएंगे, है ना। जैसे हम लोग पूरे FOUNDATION में क्या किए, लड्डू ही खाए बैठ के, अब लड्डू नहीं बेटा, मिर्ची खिलाई जाएगी। तो इसीलिए तुम लोग का बेस स्ट्रांग होना चाहिए, और बेस मतलब FOUNDATION. तो भैया आप FOUNDATION भी पढ़ा रहे हो, नहीं, मेरे को जिस चैप्टर में बस लगेगा कि FOUNDATION का कुछ मटेरियल का मेरे को रेफरेंस लेना है तो मैं वहां वहां पर लूंगा, otherwise I am not going to take any reference. इधर मैं अपनी बुक से कराने वाला था, लेकिन फिर तुम लोग बोलते कि भैया आप कहाँ से पढ़ा रहे हो, क्या पढ़ा रहे हो, इसलिए मैं तुम्हारी इंस्टीट्यूट की FOUNDATION, ये देखो आईसीएमआई का लोगो है, तुम्हारी इंस्टीट्यूट की बुक से खोल दिया। तो देखो नेक्स्ट जो हमको पढ़ना है वो हमको पढ़ना है opening entry, transfer entry, adjustment entry और closing entry, which is related to your financial statement chapter. ठीक है, तो देखो सबसे पहले ओपनिंग एंट्रीज क्या होता है। ओपनिंग एंट्रीज मतलब देखो सबसे पहले ओपनिंग और क्लोजिंग एंट्री का मतलब समझ लो। जब तुम 1 अप्रैल को, जब साल शुरुआत होता है और 31 मार्च को जब एंट्री पास करते हो, तो 1 अप्रैल को जो एंट्री पास करते हो ना, उसको हम बोलते हैं ओपनिंग एंट्री। तो भैया इस दिन जो जो एंट्री पास करते हो उसको सबको ओपनिंग एंट्री बोलते हैं। नहीं बेटा, ओपनिंग एंट्री पास करने की डेट बता रहा हूं, 1 अप्रैल को ओपनिंग एंट्री पास की जाती है। और क्लोजिंग एंट्री कब पास की जाती है? क्लोजिंग एंट्री पास की जाती है 31 मार्च को। ठीक है, क्लोजिंग एंट्री कब पास की जाती है? 31 मार्च को। तो होती क्या है ओपनिंग एंट्री? तो ओपनिंग एंट्री तो बहुत सिंपल है, बस एक ही एंट्री होती है। ओपनिंग एंट्री में एक बात बताओ, मॉडर्न अप्रोच ऑफ अकाउंटिंग सीखे, एसेट आया तो प्लस होगा, डेबिट होगा, कम हुआ तो क्रेडिट होगा, ठीक है, लायबिलिटी बढ़ी तो क्रेडिट होगी, कम हुई तो या, क्या बोलते हैं तुम्हारी डेबिट होगी, है ना। तो तुम ये चीज मॉडर्न अप्रोच तुमको मैं पढ़ा दिया था पहले लेक्चर में, ठीक है। एक बार फिर से जल्दी से रिवाइज करा दिया जाए तो मॉडर्न अप्रोच ऑफ अकाउंटिंग क्या बोलता है, मॉडर्न अप्रोच ऑफ अकाउंटिंग क्या बोलता है, एक बार, एक बार रिवाइज करेंगे बस। एसेट, लायबिलिटी, इनकम, ठीक है, एक्सपेंसेस और इक्विटी, ठीक है। तो एसेट आया तो डेबिट, कम हुआ तो क्रेडिट, लायबिलिटी आई तो क्रेडिट, कम हुई तो डेबिट, इनकम आई तो क्रेडिट, कम हुई तो डेबिट, एक्सपेंसेस हुए तो डेबिट, कम हुए तो क्रेडिट, इक्विटी हुआ तो क्रेडिट, बढ़ा तो क्रेडिट, कम हुआ तो debit. This is a modern approach of accounting, है ना। तो इसके अकॉर्डिंग हमारे जो साल के स्टार्टिंग में जितने भी एसेट्स होते हैं, क्या बोला मैं, साल के स्टार्टिंग में जितने भी एसेट्स होते हैं हमारे, उनको हम ऑल एसेट्स आर डेबिटेड, All assets are debit. तो ऐसे हम करते हैं all assets account debit, all assets account debit, ठीक है। और वैसी लायबिलिटी जो होती है, देखो हम लोग बेसिकली बैलेंस शीट के आइटम्स की एंट्री पास कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि बैलेंस शीट को छोड़ के जितने भी आइटम थे तो उसी साल खुले उसी साल बंद हो गए, परचेज उसी साल खुला उसी साल बंद हो गया, सेल्स उसी साल खुला उसी साल बंद हो गया, ठीक है। तो ट्रेडिंग अकाउंट में ट्रांसफर हो के सारी बुक्स क्लोज हो गई थी। बेसिकली ट्रेडिंग और पीएनएल में जितने भी आइटम डले थे मोस्ट ऑफ द आइटम जो है वो उसी साल क्लोज हो गए थे, मोस्ट ऑफ द आइटम जो है उसी साल क्लोज हो गए थे। जो क्लोज नहीं हुए थे वो क्या थे? एसेट और लायबिलिटी। एसेट और लायबिलिटी कौन है? कंटिन्यू किए थे। एसेट जो है वो कंटिन्यू की थी बिजनेस में, लायबिलिटी कंटिन्यू की थी, इक्विटी, ये देखो ये तीन आइटम कंटिन्यू करते हैं और ये दो आइटम उसी साल गायब हो जाते हैं। इनकम और एक्सपेंस जिस साल होते हैं, जिस साल से रिलेटेड होते हैं, उसी साल उनको राइट ऑफ कर दिया जाता है पीएनएल और ट्रेडिंग अकाउंट में डाल के, ठीक है। और एसेट, लायबिलिटी और इक्विटी क्या करते हैं? कंटिन्यू करते हैं। तो बेसिकली ओपनिंग एंट्री में तुमको ये तीन आइटम दिखेंगे जो पिछले साल के थे और इस साल अभी आगे और कंटिन्यू करने वाले। तो एसेट, सारी एसेट्स क्या होती है? बढ़ती है तो डेबिट, मतलब यहाँ बढ़ नहीं रही है, एसेट ओपन हो रही है तो डेबिट से ओपन होगी। टू ऑल लायबिलिटीज, लायबिलिटीज कैसे बढ़ती है भैया? क्रेडिट होके बढ़ती है। लायबिलिटीज कैसे बढ़ती है? क्रेडिट होके बढ़ती है। तो टू ऑल लायबिलिटीज और टू इक्विटी, इक्विटी मतलब क्या होता है? कैपिटल। इक्विटी को तुम हम क्या बोल सकते हो? कैपिटल। तो this is your single opening entry, सिर्फ एक ही ओपनिंग एंट्री होती है, all assets account debit to all liabilities account to equity to capital. कई बार क्वेश्चन में तुमको एसेट और लायबिलिटी दिया रहता है, इसका अमाउंट नहीं दिया रहता, तो ये तुम्हारा बैलेंसिंग फिगर आ जाता है। क्या आ जाता है? बैलेंसिंग फिगर, मतलब एसेट में से तुम मान लो एसेट 10 लाख की है और लायबिलिटी 8 लाख की आ रही है, तो जो बचा हुआ 2 लाख है वो कैपिटल होगा। तो जनरली ऐसा होता है। तो this is your single opening entry. Simple सा रूल है, एसेट्स डेबिट होते हैं, लायबिलिटीज क्रेडिट होती है और इक्विटी भी क्रेडिट होता है, है ना। ये देखो, ये देखो लायबिलिटी और इक्विटी दोनों क्रेडिट होते हैं, ठीक है। तो मॉडर्न अप्रोच ऑफ अकाउंटिंग, तो देखो तुम्हारी ओपनिंग एंट्री तुमको बुक में वही दी है, all asset debit to all liability to owners capital. यहां पर क्वेश्चन दिया है, देखो consider the following balance in the balance sheet as on 31 March 2014, pass the opening entry on 1 April 2015। जिस बच्चे को लग रहा होगा ये वीडियो इंपॉर्टेंट नहीं है, हम नहीं देखेंगे, एक ही बात बोलूंगा, संकट में हो, ठीक है, बस जानते हो मैं एक ही बात बोलता हूं, तो इसलिए भैया मैं पढ़ा रहा हूं ना, देख लिए करो, कोई दिक्कत नहीं। तुमको स्पीड बढ़ा के देखना है तुम स्पीड बढ़ा के देखो, तुम्हारी इच्छा है, पर देखना जरूरी है, ठीक है। तो देखो सुबोध का कैपिटल दिया है, loan from H H bank, plant and machinery, cash in hand, balance at CC bank, trade, trade debtors, closing stock दिया है, ट्रेड पेबल्स दिया है, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस दिया है, प्रीपेड इंश्योरेंस दिया है, ठीक है। तो एक बात बताओ मेरे एसेट कौन से कौन से इसमें भैया? प्लांट एंड मशीनरी आपका एसेट है, ठीक है, कैश इन हैंड आपका एसेट है, बैलेंस एट सीसी बैंक आपका एसेट है, ट्रेड डेटर आपके एसेट है, क्लोजिंग स्टॉक, स्टॉक, स्टॉक क्या है मेरा? एसेट है, ठीक है, ट्रेड पेबल्स लायबिलिटी है, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस लायबिलिटी, प्रीपेड इंश्योरेंस क्या है? एसेट है। प्रीपेड इंश्योरेंस पता है ना, पहले से जो पे करके रख दिया हूं, पहले से पे करके रख दिया एसेट है। Loan from H H bank liability है, और सुबोध का कैपिटल क्या है? इक्विटी है, ठीक है। एसेट लायबिलिटी दोनों नहीं है, क्या है ये? इक्विटी है। क्लियर हो गया ये बात? क्लियर है? तो बस अब हमको एंट्री पास करना है। तो देखो plant and machinery cash in hand, देखो एंट्री क्या होगी? Plant and machinery account debit.
ठीक है, लोन नहीं, और क्या है दूसरा क्या है, cash in hand, balance at CC bank, in hand account debit, balance at CC bank account debit, ठीक है, सारे एसेट्स डेबिट कर दूंगा। Trade debtor account debit, closing stock account debit, debtors account debit, closing stock account debit, prepaid insurance account debit, to Subodh का कैपिटल दिया है, to Subodh capital, to loan from H H, loan from H H था लाइबिलिटी में, ये हो गया। Trade payable outstanding expenses, to trade payable, to outstanding expenses, ठीक है। तो देखो सारे एसेट डेबिट कर दिया, कैपिटल और लाइबिलिटी क्रेडिट कर दिया। अमाउंट डाल देता हूं जल्दी जल्दी। प्लांट एंड मशीनरी तीन लाख तीस, कैश इन हैंड बीस हजार, तीन लाख तीस बीस हजार, मैं ऐसे करके डालता हूँ इसका अमाउंट, ठीक है। अब balance at CC bank one lakh seventy five thousand, debtors है तुम्हारे तीन लाख पचपन हजार रुपए के, ठीक है। क्लोजिंग स्टॉक है तुम्हारा एक लाख पैंतीस हजार रुपए का, और प्रीपेड इंश्योरेंस है तुम्हारा बीस हजार रुपए का। सुबोध का कैपिटल है टू सेवेंटी फाइव का, loan from H H bank है तुम्हारा four lakh twenty five thousand, trade payables है टू नाइन्टी फाइव और चालीस हजार। अब दोनों साइड टोटल करके देख लो, इक्वल आ गया, मतलब ऑफकोर्स सही है और पक्का हंड्रेड परसेंट इक्वल आ ही जाएगा, पर फिर भी क्रॉस चेक करना ही है। तीन लाख तीस हजार प्लस बीस हजार plus one lakh seventy five thousand plus three lakh fifty five thousand plus एक लाख पैंतीस हजार रुपये प्लस बीस हजार रुपये माइनस दस लाख पैंतीस हजार डेबिट का टोटल आ रहा है, two seventy five, two seventy five thousand minus चार लाख पच्चीस हजार minus two ninety five thousand minus चालीस हजार। ओके, जीरो आ गया, देख लो, ये देखो जीरो आ गया। तो इसका मतलब क्या है, हमारी एंट्री जो है वो सही है और बेसिकली सही होती है क्योंकि दोनों साइड का सेम ही दिया रहता है। बाई चांस तुमको सुबोध का कैपिटल नहीं दिया रहता तो बैलेंसिंग फिगर जो है वो सुबोध का कैपिटल आ जाता। तो this is nothing but your opening entry, बहुत ईजी है। यहाँ तुमको सॉल्यूशन दिया था। क्लोजिंग एंट्री, मेन काम क्लोजिंग एंट्री का है। तुमको पढ़ाने का रीजन क्या है, क्लोजिंग एंट्री पढ़ाने का रीजन क्या है। ऑल्दो मैंने बता दिया है, बता दिया, पर फिर भी एक बार गो थ्रू कराया जाए कि भैया FOUNDATION में तुम ये पढ़ के आए हो, यस, ठीक है। तो एक मतलब एक लिंक बनी रहती है, FOUNDATION में जो पढ़े हो वो इंटर में भी काम आएगा, इंटर में जो पढ़े हो फाइनल में भी काम आएगा। तो we have to create a chain, we have to create a link, ठीक है। तो क्लोजिंग एंट्री क्या होती है? क्लोजिंग एंट्री मतलब जो इकतीस मार्च को पास की जाती है वो एंट्री जो फाइनल अकाउंट से रिलेटेड प्लस एडजस्टमेंट से रिलेटेड होती है। एक तो फाइनल अकाउंट की सारी एंट्री पास होती है, ट्रेडिंग अकाउंट में ट्रांसफर करो, पीएनएल में ट्रांसफर करो सारे खर्चों को। और फिर तुम लोगों से अगर मैं लॉजिक पूछूं कि प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड क्यों, डेबिट साइड एक्सपेंसेस क्यों डालते हो, तुम लोग से मैं पूछूं प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट के डेबिट साइड एक्सपेंसेस क्यों डालते हो, तुम लोग बोलोगे भैया रूल है। मैं बोला बना कैसे, या सर तो बताए थे रूल है, अरे तो बना कैसे ये बताओ मेरे को। Nominal account debit all expenses loss, credit all incomes and gain. मैं बोला ठीक है पीएनएल अकाउंट नॉमिनल अकाउंट है, चलो मान लिए जस्टिफाइड है, लेकिन भाई इस अकाउंट के बनाने के पहले ट्रायल बैलेंस बनता है, ट्रायल बैलेंस के बनाने के पहले लेजर बनता है, लेजर के पहले जर्नल बनता है। जर्नल एंट्री से डिराइव हुआ ये रूल। कैसे? जर्नल एंट्री में एक बात बताओ, सैलरी पेड की एंट्री क्या होती है? Salary account debit to cash, यही होती है entry, to cash, salary account debit to cash. अब तुम ये सोचो सैलरी अकाउंट डेबिट हुआ है दस हजार से, तो सैलरी अकाउंट मेरा जिस साल का सैलरी उसी साल मेरे को क्लोज करना है, तो टू सैलरी करके इसको क्रेडिट भी करना पड़ेगा, टू सैलरी करके इसको क्रेडिट भी करना पड़ेगा। और टू सैलरी करके अगर मैं इसको क्रेडिट करूंगा तो मैं डेबिट किसको करूंगा? डेबिट कहां ट्रांसफर होता है ये? भैया ये वाला अकाउंट तो इसी साल क्लोज हो जाता है, तो पीएनएल अकाउंट के डेबिट साइड ट्रांसफर होता है। तो ऐसे बना ये रूल, समझे? ऐसे बना ये रूल कि पीएनएल अकाउंट डेबिट साइड सारे एक्सपेंसेस ट्रांसफर होते हैं। इनकम को उल्टा करके देख लो, मान लो कमीशन मिला तो cash account debit to commission, अब commission account debit to PNL, समझे? ऐसा लॉजिक है। जर्नल एंट्री से बनता है बेटा लॉजिक। लॉजिक कहां से बनता है तुम्हारा? जर्नल एंट्री से तुम्हारा लॉजिक बनता है। और वैसे ही अकाउंट बनता है तो अकाउंट से तुम्हारे फॉर्मूले बनते हैं। जैसे सीओजीएस का फॉर्मूला सिखाया हूं ट्रेडिंग अकाउंट से बना के, तो फॉर्मूले अकाउंट से बनते हैं, अकाउंट जर्नल से बनते हैं, जर्नल से लॉजिक आता है, ठीक है। This is all logical guys, कुछ भी रटने वाली चीज यहां पर है ही नहीं, ठीक है। तो सबसे पहले एक एक करके हम देखते जाते हैं। For transferring purchase and direct expenses goods related to trading account. तो देखो ट्रेडिंग अकाउंट की एक बात बताओ, डेबिट साइड क्या क्या जाता है? एंट्री अगर मैं पास करूं तो ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट साइड क्या क्या जाता है? ट्रेडिंग अकाउंट डेबिट टू, पहला आइटम याद करो, पहला आइटम टू ओपनिंग स्टॉक, पहला आइटम क्या जाता है? टू ओपनिंग स्टॉक। और क्या जाता है? To net purchases, to net purchases, net purchase debit होता है, फिर सारे टू डायरेक्ट एक्सपेंसेस। दुनिया भर के डायरेक्ट एक्सपेंसेस कहां जाते हैं? ट्रेडिंग के डेबिट साइड। जीपी का, जीपी का अभी मत पास करो, ठीक है, ट्रेडिंग, ट्रेडिंग अकाउंट डेबिट, क्योंकि वो trading account debit to PNL में चले जाएगा, ठीक है। तो टू पीएनएल उसकी अलग एंट्री पास कर सकते हो, साथ में भी कर सकते हो, ऐसा कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। पर मेजरली ओपनिंग स्टॉक, परचेजेस और हर प्रकार के डायरेक्ट एक्सपेंसेस कहां आते हैं? ट्रेडिंग अकाउंट के डेबिट साइड में आते हैं। समझ में आया क्या? यस। तो देखो यहां पर भी तुमको दिया हुआ है, ये देखो opening stock, purchase, factory expenses, freight and carriage, मतलब ये भाई डायरेक्ट एक्सपेंसेस के टाइप्स डाल दिया यहाँ पर, बेसिकली हर टाइप के डायरेक्ट एक्सपेंसेस, ठीक है। सेल्स देखो, for transferring sales and closing stock, sales और क्लोजिंग स्टॉक ट्रांसफर करने के लिए भैया कहां जाता है? ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट साइड। क्या एंट्री होती है? तुम लोग सोचोगे भैया बुक में लिखी तो अलग से क्यों लिख के दिखा रहे हो? अलग से लिखने में फील आता है, अलग से लिखने में क्या आता है? फील आता है। तो sales account debit, closing stock account debit.
To trading account, to trading account. और भी चीजें ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट साइड आ सकती है, क्या क्या आ सकती है भैया? Charity account debit, drawings account debit, loss, loss of stock account debit, advertisement account debit to trading account, ये भी आ सकता है, है ना। अगर वाला सीन हुआ तो एंट्री वो भी होगी, ठीक है। तो ये चीज ध्यान में रखना, ये सब मेरे को अलग अलग से बताने की जरूरत नहीं है, है ना, ठीक है। तो ये चीज ध्यान में रखना। ग्रॉस प्रॉफिट ट्रांसफर करने के लिए trading account debit to profit and loss account. देखो ट्रेडिंग अकाउंट बनाते हो, ट्रेडिंग अकाउंट बनाते हो, उसके जस्ट नीचे पीएनएल बनाते हो, ग्रॉस प्रॉफिट आता है तो ग्रॉस प्रॉफिट को इधर ट्रांसफर करते हो, क्या एंट्री होगी? Trading account debit to PNL account, trading account debit to PNL account. वैसे ही ग्रॉस लॉस आता है तो उसको इधर ट्रांसफर करते हो, क्या एंट्री पास होती है? Profit and loss account debit to gross loss, sorry to trading account, profit and loss account debit to trading account, to trading account, ठीक है। ये काहे के लिए? ग्रॉस लॉस ट्रांसफर करने, क्यों? क्योंकि लॉस इधर से उठ के इधर आता है, प्रॉफिट इधर से उठ के इधर आता है, ठीक है। तो ग्रॉस प्रॉफिट ट्रांसफर करने के लिए ग्रॉस लॉस के लिए PNL account debit to trading account, ठीक है। अब फॉर ट्रांसफरिंग एक्सपेंसेस के लिए, तो एक्सपेंस ट्रांसफर करने के लिए क्या एंट्री होती है, देखिए जरा, देखो एक्सपेंस ट्रांसफर करने के लिए क्या एंट्री होती है, समझना मेरी बात को। भैया भैया अभी तो आप बताए salary account debit to cash, PNL account debit to salary, है ना। तो दुनिया भर के जो एक्सपेंसेस होते हैं उसकी एंट्री क्या होती है? एक्सपेंसेस, दुनिया भर के एक्सपेंसेस अकाउंट डेबिट, दुनिया भर के expenses account debit to cash account. फिर उसके बाद इसको, इसको क्लोज करूंगा, इसको क्या करूंगा? क्लोज करूंगा, तो क्या एंट्री पास करूंगा? Profit and loss account debit to दुनिया भर के एक्सपेंसेस अकाउंट, टू दुनिया भर के एक्सपेंसेस अकाउंट। समझ में आई बात? तो ऐसे तो PNL account debit to expenses, भाई PNL account debit to respective expenses, ठीक है। वैसी इनकम के लिए तो कैश अकाउंट डेबिट टू दुनिया भर के इनकम अकाउंट, टू दुनिया भर के इनकम अकाउंट। वैसे फिर क्या हो जाएगा? इनकम अकाउंट डेबिट क्लोज करूंगा, जिस साल की इनकम उसी साल close, income account debit to profit and loss account. समझ गए मेरी बात? एकदम इजी लग रहा है, देसी भाषा, ठीक है, देसी भाषा, हम बिल्कुल टेक्निकल जाएंगे नहीं, है ना। हमको अंग्रेजी बोलनी है, हमको पता है, we know English but also we prefer Hindi because we, we want understanding first, then we are going to convert it in an English language, ठीक है, because we want to understand the concept first, है ना। तो देखो respective income account debit to profit and loss account, income transfer करने की एंट्री क्लियर हो रहा है ना, एकदम क्लियर हो रहा है, ये सारी क्लोजिंग एंट्री चल रही है अभी। अब नेट प्रॉफिट, अब एक बात बताओ, एक बात बताओ, सबसे पहले क्या बनता है? ट्रेडिंग अकाउंट। क्या बनता है सबसे पहले? Trading account. ट्रेडिंग अकाउंट के बाद बनता है profit and loss account. Trading account में आता है ग्रॉस प्रॉफिट या ग्रॉस लॉस, उसके बाद यहां पर ग्रॉस लॉस ग्रॉस प्रॉफिट इधर ट्रांसफर हो जाता है। फिर इसके बाद आता है तुम्हारा नेट प्रॉफिट या नेट लॉस, ठीक है। अब ये नेट प्रॉफिट किसका, ये नेट लॉस किसका, ये फाइनल प्रॉफिट है, ये फाइनल प्रॉफिट है। तो सोल प्रोप्राइटर की अगर मैं बात करूं तो ये नेट प्रॉफिट किसका, मालिक का। नेट लॉस हुआ तो भी मालिक का, नेट लॉस उसकी कैपिटल को कम कर देगा, नेट प्रॉफिट उसकी कैपिटल को बढ़ा देगा, है ना। अब एक बात समझो, <clears throat> जो नॉट नेट प्रॉफिट या नेट लॉस होता है ना, प्रोपराइटर बोलता है मेरे को पैसा वैसा मत दो, नेट प्रॉफिट हुआ एक लाख का प्रॉफिट हुआ एक लाख कैश मत दो, मेरे कैपिटल में एडजस्ट कर दो, मेरे कैपिटल में एडजस्ट कर दो। वैसे ही नेट लॉस भी हुआ है तो मेरे कैपिटल में एडजस्ट कर दो, मेरे को कैश में मत दो, मेरे कैपिटल से एडजस्ट कर दो। तो एक बात बताओ, नेट प्रॉफिट हुआ तो कैपिटल को बढ़ाएगा, इक्विटी को बढ़ाएगा, किसको बढ़ाएगा? कैपिटल को बढ़ाएगा, इक्विटी को बढ़ाएगा। जब इक्विटी बढ़ती है तो क्या होता है? क्रेडिट होती है। जब इक्विटी बढ़ती है तो क्रेडिट होती है, जब इक्विटी कम होती है तो डेबिट होती है। तो समझो नेट प्रॉफिट हुआ है तो कैपिटल को बढ़ाएगा, बढ़ाएगा तो कैपिटल क्रेडिट होगा, तो टू कैपिटल अकाउंट, और डेबिट क्या होगा? Profit and loss account debit होगा। देखो डेबिट साइड से उतर रहा है ना, ये देखो ये प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट का डेबिट साइड है, ये देखो डेबिट साइड से नेट प्रॉफिट जा रहा है कहां? कैपिटल अकाउंट में। समझे? पूरा गेम है, तुम लोग इतना अंडरस्टैंडिंग कभी बिल्ड ही नहीं कर पाए होगे accounts में, है ना। क्यों? क्योंकि भाई ये सब सब तुम अंडरस्टैंडिंग के बेस में तुम लोग सोचते हो कि टीचर लोग को इतने लंबे समय तक याद क्यों रहता है, क्या उन लोग इतने साल से पढ़ा रहे इसलिए याद हुआ है? नहीं, मैं तो तीन ही साल से पढ़ा रहा हूँ, फिर भी मेरे को इतनी अच्छी अंडरस्टैंडिंग है, तीन साल में तीन चार बैच पढ़ाया हूँ, फिर भी अंडरस्टैंडिंग इतनी तगड़ी है। किस वजह से तगड़ी है? भाई कॉन्सेप्चुअली घुसा था मैं, एकदम घुस गया था accounts की बुक के अंदर, डुबकी लगा के आया हूँ, पूरा जमीन छू के आया हूँ अकाउंट की। तो इसीलिए भैया मैं फिर भी ये नहीं बोलता कि हंड्रेड परसेंट मास्टर हूं मैं accounts का, पर then also I am learning, ठीक है, I am a learner, मेरी कार के पीछे एल लिखा हुआ है, ठीक है, I am a learning, ठीक है। और अगर नेट लॉस हुआ है तो कैपिटल को कम कर देगा, कम कर देगा तो कैपिटल क्या होगा? डेबिट, कैपिटल अकाउंट डेबिट होगा, और to profit and loss account. अपने आप एंट्री बन रही है, देख रहे हो जादू हो रहा है, जादू। क्यों? क्योंकि हमको रूल्स पता है, हमको रूल्स पता है ना, तो हमको अकाउंट जादू लगेगा, जादू, समझे? अगर हमको रूल, अभी तो शेयर कैपिटल तुम पढ़ोगे ना, तुम्हारा आत्मा का परमात्मा से मिलन करवाया जाएगा, पार्टनरशिप में आत्मा का परमात्मा से मिलन करवाया जाएगा, बस अब देखते जाओ, ठीक है। तो capital account debit to profit and loss account, ठीक है, क्लियर हो गई बात। तो ये तुम्हारा प्रॉफिट या लॉस ट्रांसफर करने के लिए PNL to capital, capital to PNL, ठीक है। ये सारी हमारी अभी क्लोजिंग ENTRIES चल रही है। इलस्ट्रेशन नंबर टू जरा देखेंगे एक बार, गौर फरमाएंगे इलस्ट्रेशन नंबर टू पे, एक बार रीडिंग कर लो और एंट्री पास करने की कोशिश करो, फिर उसके बाद हम तो कर ही लेंगे एंट्री पास। जल्दी से ट्राई करो खुद सॉल्व करने का, करो ट्राई, चलो। और देखो तुम लोग एक बात को समझो भैया, रिकॉर्डेड लेक्चर है ना, तो जब मैं बोलता हूँ तुमको ट्राई करना है, इसका मतलब ये नहीं, अब देखो लाइव लेक्चर वाला तुम लोग फील लिए होगे तो तुमको ये बात पता होगी कि मैं बैठ जाता हूँ आराम से, वीडियो चलते रहता है, बच्चे सॉल्व कर रहे रहते हैं, तुमको उसमें टाइम मिल जाता है। यहाँ पर तुमको वीडियो अपनी डेडिकेशन से पॉज करके ट्राई करना है सॉल्व करने का। चलो अब हम करवाते हैं। तो देखो बोल रहा है क्लोजिंग एंट्री पास करो for the following particular as on इकतीस मार्च दो हजार पंद्रह प्रेजेंटेड बाय एक्स लिमिटेड। तो हमको अब क्लोजिंग एंट्री पास करना है, ठीक है। तो देखो हमको दिया है ओपनिंग स्टॉक दस हजार, परचेजेस पचास हजार। देखो मैं करते जा रहा हूं ना, trading debit, trading debit, wages trading debit, return outward, return outward मतलब परचेज रिटर्न, ठीक है। आउटवर्ड मतलब क्या होता है, परचेज रिटर्न कहाँ आता है, ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट साइड आता है, या फिर मैं इसको इसके साथ नेट भी कर सकता हूँ, मेरी मर्जी, या तो मैं इसके साथ इसको नेट भी कर सकता हूँ, ठीक है। तो इसको मैं क्या बोलते हैं, इसके साथ नेट ही कर देता हूँ और इसको मैं फोर्टी फाइव थाउजेंड कर देता हूँ।
ठीक है, 45,000 कर देता हूँ, इसको मैं हटा देता हूँ यहाँ से, ठीक है, रिटर्न आउटवर्ड, ठीक है। फिर उसके बाद sales trading credit, return inward. अब रिटर्न इनवर्ड को मैं इसके साथ क्या कर सकता हूँ, नेट कर सकता हूँ, तो इसको भी मैं इसके साथ नेट कर देता हूँ, तो ये हो जाएगा मेरा 90,000, ठीक है, और इसको मैं यहाँ से गायब कर देता हूँ, ठीक है। सैलरी पीएनएल डेबिट साइड है ना, insurance PNL debit side, bad debts PNL debit side, interest receive PNL credit side, discount allowed PNL debit side, discount receive PNL credit side, closing stock trading credit side, ठीक है। तो मैंने सारे आइटम लिस्ट आउट कर दिए, अब बस हमको एंट्री पास करनी है। तो देखो यहीं पर मैं एंट्री पास करता हूँ, छोटा सा तुम लोग अच्छा फॉर्मेट वॉर्मेट में करना, ठीक है। तो ट्रेडिंग अकाउंट डेबिट टू, देखो ट्रेडिंग डेबिट में मैंने क्या क्या डाल दिया है, opening stock, purchase, wages, opening stock, purchases, wages, और ट्रेडिंग डेबिट में क्या है, बस ट्रेडिंग डेबिट में बस तीन ही आइटम है, ठीक है। अ, दस हजार, पैंतालीस हजार, पांच हजार, दस हजार, पैंतालीस हजार, पांच हजार, ठीक है। अब इसको टोटल लगा लो तो ये हो गया कितना तुम्हारा, पैंतालीस, पचास, साठ, साठ हजार। अब, अब लिखते हैं क्रेडिट साइड का sales account debit, closing stock account debit, sales account debit, closing stock account debit to trading account, to trading account. Sales कितने की है, 90,000 की है। क्लोजिंग स्टॉक कितने का है, 15,000 का है। तो ninety, one lakh, one lakh five thousand का तुम्हारा क्या हो गया, ट्रेडिंग अकाउंट क्रेडिट हो गया। अब देखो, अब ये हो गया, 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 सब कुछ हो गया। तो अब मैं निकाल लेता हूँ ग्रॉस प्रॉफिट कितना आया। तो देखो ट्रेडिंग कितने से क्रेडिट हुआ, 1,05,000 से क्रेडिट हुआ, और डेबिट कितने से हुआ, 60,000 से। तो ग्रॉस प्रॉफिट आ गया मेरा 45,000 का। एंट्री क्या होगी, trading account debit to PNL account. ये कैलकुलेशन वाला पोर्शन है ना, trading account debit to profit and loss account, 45,000 का मेरा ग्रॉस प्रॉफिट आ गया। यहाँ मैं ब्रैकेट में लिख देता हूँ, तुम लोग देखो नरेशन लिख लेना ना भैया, नरेशन वाला झंझट ना पालियो, लिख लेना नरेशन बिना बोले, ठीक है। तो ये आ गया 45,000 का, क्या आ गया मेरा ग्रॉस प्रॉफिट आ गया। अब पीएनएल अकाउंट के डेबिट साइड के आइटम उठाते हैं, सैलरी, इंश्योरेंस, बैड डेट्स और discount allowed. Profit and loss account debit to salary, to insurance, to bad debts, to discount allowed. Discount allowed मेरे लिए खर्चा है ना, मैंने डिस्काउंट दिया है, ठीक है। तो क्या क्या आइटम है, 8,000, 1,000, 3,000, 4,000।
तो कितना हो गया, आठ चार बारह, तेरह, तेरह छह सोलह हजार, सोलह हजार से पीएनएल डेबिट हो गया। क्रेडिट कितने से होगा, interest receive account debit, discount receive account debit, interest received account debit, discount to profit and loss account. समझ रहे हो? देखो चलो ये हो जाएगा तीन हजार प्लस पंद्रह हजार। ओके वेट, चलो देखो ठीक है, कितना कितना अमाउंट है क्रेडिट का, तीन हजार और पंद्रह हजार, तीन हजार पंद्रह हजार, तो ये हो गया अट्ठारह हजार से पीएनएल क्रेडिट। अब पीएनएल का अपन टोटल लगा लेते हैं। तो सबसे पहले पीएनएल के क्रेडिट साइड जीपी आया पैंतालीस हजार का, फिर उसके बाद पीएनएल के क्रेडिट साइड अट्ठारह हजार रुपए आया, ठीक है, और डेबिट साइड आया सोलह हजार, दस, तो ये मेरा नेट प्रॉफिट आ रहा है फोर्टी सेवन थाउजेंड। एंट्री क्या होगी, profit and loss account debit to capital account, कितना आ रहा है फोर्टी सेवन थाउजेंड का मेरा नेट प्रॉफिट आ गया, ठीक है। और मैं ब्रैकेट में यहाँ पर तुम लोगों के लिए लिख देता हूँ अंडरस्टैंडिंग के लिए, फोर्टी फाइव थाउजेंड में प्लस अट्ठारह हजार माइनस सोलह हजार, ठीक है, तो ये आ गया मेरा फोर्टी सेवन थाउजेंड। क्लियर हो गई क्या बात तुम लोग की? ये देखो इसको नोट कर लेंगे, ठीक है, पर let let us check answer. अच्छा, they are taken is at net forty five thousand का हमारा जीपी है, सोलह हजार का एक्सपेंस है। अरे डिस्काउंट रिसीव, एक सेकेंड, ये क्वेश्चन में कुछ गलती है। अच्छा डिस्काउंट रिसीव तीन हजार है, बच्चे बोल रहे हैं आप पंद्रह हजार ले लिए हो, ओके हाँ हाँ ठीक ठीक, तीन हजार है ये, थ्री थाउजेंड इसको मैं लेता हूँ, तो ये मेरा हो जाएगा छः हजार। तो उस हिसाब से अब कुछ तो चेंजेस होंगे यहाँ पर, छः हजार, तो ये हो गया मेरा पैंतालीस हजार प्लस छः हजार माइनस सोलह हजार, तो आ रहा है ये पैंतीस हजार। I am sorry, correct कर लो इसको, पैंतीस हजार, मेरी आई साइट पे गलती होते हुए, ठीक है। तो ये ऐसे तुम लोगों की एंट्री पास होती, मेरे को समझ में आया, तुम लोग को उम्मीद है मेरे को समझ में आया होगा। एक बार और मैं रिपीट कर दूं, सबसे पहले ट्रेडिंग अकाउंट हमने डेबिट किया ओपनिंग स्टॉक परचेज और वेजेस से। देखो तुमको ना बुक में थोड़ा अलग दिखेगा सॉल्यूशन, तुमको सेवेंटी फाइव दिख रहा है, पर फिर भी तुमको दिखेगा भैया आपका जीपी सही आया, क्यों? क्योंकि मैंने नेट ले लिया। देखो नेट लेना ज्यादा आसान है मेरे हिसाब से, बाकी तुम्हारी मर्जी है। तुमको अगर नेट नहीं लेना है तो तुम ये वाला आइटम को क्रेडिट साइड डाल देना ट्रेडिंग के, और ये वाला आइटम को डेबिट साइड डाल देना ट्रेडिंग के। ये मैं तुमको ऑप्शन दे रहा हूँ, ठीक है, ये मैं तुमको ऑप्शन दे रहा हूँ, you can opt for this option only. Return outward है तो ट्रेडिंग के क्रेडिट में डाल देना, रिटर्न इनवर्ड है ट्रेडिंग के डेबिट में डाल देना, ठीक है। तो तुम्हारा वैसे ही आएगा। तो पहले मैंने ट्रेडिंग डेबिट किया, ट्रेडिंग क्रेडिट किया, डेबिट माइनस क्रेडिट किया तो जीपी आ गया जिसको मैंने पीएनएल में डाल दिया, ठीक है। पीएनएल अकाउंट मैंने डेबिट कर दिया, पीएनएल अकाउंट मैंने क्रेडिट कर दिया, और फाइनली जो मेरा नेट प्रॉफिट आया, प्रॉफिट आया मेरा, तो उसको कैपिटल में मैंने ट्रांसफर कर दिया।
ठीक है, नेक्स्ट देखो, नेक्स्ट तुम्हारी ट्रांसफर एंट्री फॉर ड्राइंग्स, ठीक है, amount withdrawn from capital. Simple सी बात है, अगर तुम ड्राइंग्स करते हो तो मैं तुम्हारे कैपिटल से, देखो बिजनेस में कितने भी ट्रांजेक्शन जो ओनर से रिलेटेड है, ओनर से रिलेटेड जितने भी ट्रांजेक्शन है ना वो कैपिटल से लिंक कर दिए जाते हैं, जानबूझ के उसको कैपिटल से लिंक कर दिया जाता है। तो देखो जब ओनर ड्राइंग करके लेके जा रहा है तो ड्राइंग्स की एंट्री बताओ, मान लो कैश विड्रॉ करके लेके जा रहा है तो एंट्री बोलो drawings account debit to cash, मान लो टू टू गुड्स, वो भी लेके जा रहा है, टू गुड्स भी लेके जा रहा है तो टू परचेजेस, मान लो गुड्स भी लेके जा रहा है, ठीक है, तो मान लो 2000 का कैश ले गया, 8000 का परचेज ले गया, तो टोटल उसकी 10,000 की ड्राइंग्स हो गई। साल के अंतिम दिन, साल के अंतिम दिन हम उनको कॉल करके ये नहीं बोलेंगे, मैनेजमेंट, मैनेजमेंट कॉल करके ओनर को ये नहीं बोलेगी सर 10,000 रुपए ड्यू है दे दो, सीधा कैपिटल में डालेगी। तो एंट्री क्या होगी, देखो अब ड्राइंग्स को क्रेडिट करना पड़ेगा, ड्राइंग्स को मुझे क्लोज करना है तो ड्राइंग्स को मैं क्या करूंगा, क्रेडिट, डेबिट क्या करूंगा, कैपिटल। क्यों? क्योंकि ओनर से रिलेटेड ट्रांजेक्शन है तो हर चीज कैपिटल से लिंक होती है, हर चीज का लॉजिक है। तो कैपिटल अकाउंट क्या हो जाएगा, डेबिट, कितने से, 10,000 से। समझ गए? कैपिटल अकाउंट कितने से डेबिट हो जाएगा, 10,000 रुपए से, और टू ड्राइंग्स हो जाएगा। ये देखो capital account debit to drawings. देखो तुम्हारी बुक में सिर्फ ये वाली एंट्री है तुमको करके दिखाया है, मैं तुमको हर एंट्री के पीछे का लॉजिक से घुमा के लेके जा रहा हूं, इसीलिए तुमको यहाँ पर लाया गया है वापस से, ठीक है। तो ये देखो यहाँ पर तुमको क्या दिया हुआ है, बोल रहा है following balances appeared in the books of Patnaik on 31 March 2014, pass general entry, pass necessary opening entry for the credit balance, capital account का 30,000 है, ठीक है, बिल्स पेबल और क्रेडिटर, और debit balance furniture machinery debtor BR और कैश है, ठीक है। तो देखो अब ये एक ऐसा ट्रांजेक्शन आया जिसमें तुम लोगों को, चलो ये तो बेसिकली ओपनिंग एंट्री तो पास कर लेते हैं, क्या क्या दिया है, फर्नीचर अकाउंट डेबिट। एक काम करूं मैं इसको सॉल्यूशन से ही बता दे रहा हूं क्योंकि एंट्री पास करने लायक मेरे को लग नहीं रही है। Furniture account debit, machinery account debit, debtor account debit, BR account debit, BR मतलब bills receivable, cash account debit, to capital account, to bills payable account, to creditor account, question खत्म, पैसा आ गया, ठीक है, समझ में आ गई बात। तो ये हो गई तुम्हारी ओपनिंग एंट्री। बोल रहा था इसमें बस ओपनिंग एंट्री पास करके दिखाओ, ठीक है, तो ओपनिंग एंट्री हमने पास कर दी। अब हम लोग आ रहे हैं एडजस्टमेंट एंट्री में। एडजस्टमेंट एंट्री क्या होती है भैया, जब सारे अकाउंट क्लोज हो जाते हैं, जब सारे अकाउंट क्लोज हो जाते हैं तो तुम लोग देखियो ट्रायल बैलेंस के नीचे तुमको एडजस्टमेंट दिए रहती है, wages outstanding, salary outstanding, prepaid expenses, है ना, प्रीपेड इंश्योरेंस, दुनिया भर के एडजस्टमेंट ट्रायल बैलेंस के नीचे तुम लोगों को सिरदर्द करने के लिए दिए रहती है। वो सिरदर्द नहीं है, एक्चुअल में बिजनेस में वही होता है। एक्चुअल में बिजनेस में तुमको ये सिनेरियो देखने को मिलेगा। कैसे, देखो जब हम लोग के सारे अकाउंट क्लोज हो जाते हैं और जब ट्रायल बैलेंस बन जाता है उसके बाद हम लोगों को कुछ ट्रांजेक्शन पता चलते हैं, और उसके बाद अगर हमको वो ट्रांजेक्शन पता चलते हैं तो अब, अब हम जाके अकाउंट के साथ छेड़खानी नहीं कर सकते, तो हम क्या करते हैं एडजस्टमेंट एंट्री पास कर देते हैं आखिरी दिन 31 मार्च को हम एडजस्टमेंट एंट्री पास कर देते हैं और उसके एडजस्टमेंट फिर बाद में होते रहेगी accounts में, तो उसी को क्या बोलते हैं एडजस्टमेंट एंट्री। तो थ्योरी में I am not going towards so much amount of theory. Common type of adjustment तुमको दिया है पहला, और भाई सर्वश्रेष्ठ एडजस्टमेंट क्लोजिंग स्टॉक।
पहला और सर्वश्रेष्ठ एडजस्टमेंट क्या है? क्लोजिंग स्टॉक। फिर आउटस्टैंडिंग, प्रीपेड, एक्रूड, इसको रीड कर लेना, इसको क्या कर लेना, रीड कर लेना। नॉट मेरे को बताने लायक नहीं, क्योंकि भाई ऑल दो मैं तुमको बताने ही वाला हूँ आगे एडजस्टमेंट एंट्री कराते रहे, तो मैं क्यों पढ़वाऊं इसको फालतू में। पहला क्लोजिंग स्टॉक की क्या एंट्री होती है, एक बार जल्दी से बोलो भैया। क्लोजिंग स्टॉक ट्रेडिंग अकाउंट के क्रेडिट साइड जाता है, तो closing stock account debit to trading account, closing stock account debit to trading account, ठीक है। अब देखो, अब कई बार ऐसा होता है, कई बार मतलब एक परसेंट क्वेश्चन के केस में ऐसा होता है, एक परसेंट, नाइनटी नाइन परसेंट केसेस में ये होगा। क्या होगा, जब क्लोजिंग स्टॉक ट्रायल बैलेंस के बाहर दिया रहेगा। क्यों? क्योंकि जनरली सारे अकाउंट क्लोज होने के बाद ही क्लोजिंग स्टॉक की वैल्यूएशन करता है अकाउंटेंट। तो 99% केस में तो क्लोजिंग स्टॉक नीचे दिया रहेगा, नीचे मतलब ट्रायल बैलेंस के बाहर दिया रहेगा, पर एक प्रतिशत केस में ऐसा रहेगा कि क्लोजिंग स्टॉक ट्रायल बैलेंस के अंदर दिया रहेगा। तो उसका मतलब क्या है? उसका मतलब यह है closing stock is already adjusted with the purchase, और तुमको क्वेश्चन में उस सिचुएशन में एडजस्टेड परचेज दिए रहेगी। क्या दिए रहेगी? एडजस्टेड परचेज रहेगी, <clears throat> एडजस्टेड परचेज तुमको दिए रहेगी। देखो उस सिचुएशन में ना मैं तुमको पहले एडजस्टेड परचेज का मतलब बताऊं। एडजस्टेड परचेज मतलब तुम लोग को पता है, फिर से बता रहा हूं, एडजस्टेड परचेज मतलब होता है opening stock plus purchases minus closing stock, ठीक है। तो ये होती है एडजस्टेड परचेज। तो जब तुमको क्लोजिंग स्टॉक ट्रायल बैलेंस के अंदर दिया है, इसका मतलब तुमको क्वेश्चन में एडजस्टेड परचेज दिया है। एडजस्टेड परचेज को उठाओ और डायरेक्ट ट्रेडिंग के डेबिट साइड लिख दो, और कोई कार्यक्रम करने की जरूरत नहीं है। ना ओपनिंग स्टॉक लिखना, ना क्लोजिंग स्टॉक लिखना, ना ओपनिंग, ओपनिंग स्टॉक यहां लिखते हो, यहां पर अगर तुम एडजस्टेड परचेज लिख दिए ट्रायल बैलेंस में और यहां क्लोजिंग स्टॉक लिखते हो, तो क्लोजिंग स्टॉक और ओपनिंग स्टॉक लिखने, सॉरी ट्रायल बैलेंस बोल दिया मैं, ट्रेडिंग अकाउंट में अगर तुम opening stock, adjusted purchase, closing stock तीनों दिया है तो सिर्फ एडजस्टेड परचेज डालना, ओपनिंग क्लोजिंग डालने की जरूरत नहीं है, और परचेज भी अलग से डालने की जरूरत नहीं है। ऐसा क्यों? देखो, क्योंकि एडजस्टेड परचेज के अंदर ओपनिंग स्टॉक भी एडेड है, परचेज भी एडेड है और क्लोजिंग स्टॉक ऑलरेडी माइनस है। और अगर तुम ट्रायल ट्रेडिंग अकाउंट का फॉर्मेट देखोगे तो उसमें भी तो ये दोनों प्लस होके इससे माइनस होता है, डेबिट जो है प्लस होके क्रेडिट से माइनस होता है ना, तो इसमें भी तो ये दोनों प्लस होके इससे माइनस ही होता है। जब तुमको एडिट एडजस्टेड परचेज दी है, इसका मतलब ओपनिंग स्टॉक ऑलरेडी ऐड हो चुका है, क्लोजिंग स्टॉक ऑलरेडी माइनस हो चुका है। The point is journal entry क्या होती है? तो परचेज अकाउंट कौन सा अकाउंट है? रियल अकाउंट है। रियल अकाउंट मतलब एसेट अकाउंट है। एसेट बढ़ता है तो डेबिट, कम होता है तो क्रेडिट। तो ओपनिंग स्टॉक एसेट के साथ प्लस होगी तो पर, ओपनिंग स्टॉक परचेज के साथ प्लस होगी तो परचेज को बढ़ा देगी। ओपनिंग स्टॉक, अ, परचेज के साथ प्लस होके परचेज को बढ़ाएगी ना, तो पहली एंट्री जो होती है इस सिचुएशन में वो होती है purchases account debit to opening stock account. Basically हम लोग ओपनिंग और क्लोजिंग स्टॉक को परचेज के साथ एडजस्ट कर रहे हैं, ठीक है। और दूसरी एंट्री क्लोजिंग स्टॉक परचेज से माइनस होती है तो परचेज को कम कर देगी, परचेज को कम करेगी तो परचेज को क्रेडिट करना पड़ेगा, तो टू परचेज अकाउंट। मैं सारा मॉडर्न अप्रोच ऑफ अकाउंटिंग से बता रहा हूं ना, मॉडर्न अप्रोच से। और डेबिट क्या होगा? क्लोजिंग स्टॉक अकाउंट डेबिट।
ठीक है, अब तुम एक चीज समझो, बेसिकली एडजस्टेड परचेज जब तुम किए तो अब ओपनिंग स्टॉक और क्लोजिंग स्टॉक नहीं आ रहा है, उसका दूसरा रीजन बताता हूं। एक रीजन तो तुम लॉजिकली समझ गए, एक और लॉजिक रीजन है क्या कि सोचो अगर वो परचेस एडजस्ट नहीं हुआ रहता तो इसी सिचुएशन में परचेस के जगह ट्रेडिंग अकाउंट डेबिट होता, और इसी सिचुएशन में परचेस के जगह ट्रेडिंग अकाउंट क्रेडिट होता, क्योंकि एंट्री क्या होती, closing stock account debit to trading account, trading account debit to opening stock. तो भाई ये एंट्री ना होते हुए हम लोग उसको परचेस के अंदर एडजस्ट कर दिए और एक एडजस्टेड परचेस नाम का हेड बना के ट्रेडिंग में हम डाल दिए। अब मैं बिना एग्जाम्पल के शांत तो नहीं बैठूंगा, बिना एग्जाम्पल के मैं शांत नहीं बैठता। तो देखो तुमको क्वेश्चन में दिया है ओपनिंग स्टॉक दस हजार, परचेजेस एक लाख, क्लोजिंग स्टॉक बीस हजार। ठीक है, अब एक नॉर्मल सा डमी, चलो सेल्स भी ले लेते हैं, सेल्स ले लेते हैं दो लाख की। ठीक है, तो ये तुम्हारा नॉर्मल सा एक नॉर्मल सा, चलो दोनों सिचुएशन में ट्रेडिंग अकाउंट बनाएंगे। पहली situation normal situation, opening stock दस हजार, परचेजेस एक लाख, क्लोजिंग स्टॉक बीस हजार और सेल्स दो लाख। ठीक है, तो ये नॉर्मल सिचुएशन है जिसमें सब कुछ लिखा हूं। तो दो लाख बीस हजार माइनस एक लाख दस हजार, तो जीपी कितना आ गया, एक लाख दस हजार का जीपी आ गया। सिचुएशन नंबर टू, तुमको क्वेश्चन में एडजस्टेड परचेज दी है, तो एडजस्टेड परचेज क्या होता है पहले निकाल लेते हैं। Opening stock plus purchases minus closing stock, ये होती है एडजस्टेड परचेज। तो इसको हम निकाल लेते हैं, एक नब्बे हजार आएगा, एक लाख दस हजार माइनस बीस हजार, तो ये नब्बे हजार आ गया। ठीक है, कैलकुलेटर की इतनी हैबिट हो गई है तुम्हारे टीचर को कि भैया क्या पता है आंसर सही है, फिर भी एक बार क्रॉस चेक करते हैं। तो एक बार बस एडजस्टेड परचेज लिख लो, ना परचेज लिखना, ना ओपनिंग स्टॉक लिखना, ना क्लोजिंग स्टॉक लिखना। एडजस्टेड परचेज लिख दो डेबिट में और सेल्स लिख दो क्रेडिट में। सेल्स तो एडजस्ट नहीं हुई है, अब इसको इससे माइनस करो, कितना आ रहा है जीपी, भैया एक लाख दस हजार ही आ रहा है, बस तुमको वही समझाना चाह रहा था। तो इसको लिख लो एज एग्जाम्पल, तुम इसको लिख लो कि जब भी तुमको क्वेश्चन में एडजस्टेड परचेज दी हुई है तो आपको opening stock closing stock consider नहीं करना है, आपको बस एडजस्टेड परचेज उठा लेना है और डेबिट में डाल देना है। मतलब वही होता है, मतलब वही होता है। क्लियर हो गई क्या बात? यस, बिंदास। एंट्री ये होती है, purchase account debit to opening stock, closing stock account debit to purchase. Okay guys, yes, ये देखो ये एंट्री दी है। आउटस्टैंडिंग एक्सपेंसेस, भाई साल के आखिरी महीने में तुमको पता चला कि इस महीने की सैलरी तो हम अगले महीने देंगे, मार्च की जो सैलरी है वो मैं दस अप्रैल को देता हूं। मेरा कुछ ऐसा सीन है कि इस महीने की सैलरी मैं अगले महीने की दस तारीख को देता हूं, या इस महीने का वेजेस मैं अगले महीने की दस तारीख को देता हूं। ये मेरा रूल है, ये मेरा रूल है। तो भैया पर मार्च में काम तो हो गया, मार्च में सैलरी ड्यू तो हो गई, भले आप अगले साल, अब देखो एक अप्रैल से तो अगला साल हमारे लिए न्यू ईयर कब है, एक अप्रैल को है ना, हमारे लिए तो न्यू ईयर एक अप्रैल को है, तो अगले महीने की दस तारीख को मैं पेमेंट करूंगा, पर सैलरी मार्च की ड्यू तो हो गई, वेजेस मार्च की ड्यू तो हो गई, इस साल की वेजेस, इस साल की सैलरी इस साल नोट होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए बुक में? तो यस, आखिरी दिन भले मैं पेमेंट नहीं किया हूं, पर मैं accrual basis of accounting follow करता हूं। क्या फॉलो करता हूं? अक्रूअल बेसिस, मतलब जब ट्रांजेक्शन हुआ तुरंत नोट करो, पैसा मिला पैसा गया, उससे मेरे को मतलब नहीं है।
जब ट्रांजैक्शन हुआ तुरंत रिकॉर्ड करो, ठीक है। तो wages account debit to wages outstanding, हम एक अकाउंट खोल देंगे जिसमें इस महीने की जो सैलरी है वो अगले महीने में पेमेंट करूंगा, अगले साल, उससे मेरे को मतलब नहीं है, पर अभी मैं वेजेस अकाउंट डेबिट कर दिया। क्यों? क्योंकि मान लो मेरा हर महीने दो हजार रुपए वेजेस में देता हूं और सिर्फ ग्यारह महीने का पेमेंट हुआ है, तो भाई गलत दिखा रहा है डेटा, बाईस हजार दिखा रहा है, जबकि कायदे से होना कितना चाहिए, दो हजार इंटू बारह, चौबीस हजार होना चाहिए। तो ये तो हो गया debit, wages account debit to wages account debit to cash account. बाईस हजार तो मैं लिख डाला हूं, पर भाई इस, इस आखिरी महीने का, मार्च के महीने का भी तो बचा हुआ है दो हजार, तो भैया इस साल का है तो इसी साल अकाउंट करना पड़ेगा। तो एक और एंट्री पास करूंगा, wages account debit to outstanding wages account, दो हजार और लिखूंगा। तो अब देखो, अब वेजेस बाईस प्लस दो, चौबीस हजार से डेबिट हो गया। अब अकाउंटिंग में दम आया, अब अकाउंटिंग सही हुई, अब इस साल का खर्चा इस साल नोट हो गया। बोलो समझ गए? अब देखो, अब जब अगले साल, अगले साल जब इस, इस महीने का अगले साल, अगले साल मतलब <laughs> नेक्स्ट मंथ दस तारीख को जब मैं पेमेंट करूंगा, मैं क्या एंट्री पास करूंगा, outstanding wages account debit to cash, बस उस टाइम पेमेंट हो जाएगी दो हजार की, बात खत्म, क्वेश्चन खत्म, पैसा हजम, है ना। और तब तक के लिए क्या है मेरे लिए, ये तब तक के लिए मेरी लायबिलिटी है, दस दिन की लायबिलिटी है मेरी। और तुम लोग को मैं अभी मॉडर्न अप्रोच सिखाया ना, लायबिलिटी बढ़ती है, लायबिलिटी बढ़ती है तो क्रेडिट होती है, ये देखो क्रेडिट हुई ना, और लायबिलिटी कम होती है तो डेबिट होती है, लायबिलिटी पेमेंट कर दिया डेबिट हो गई। बेटा मॉडर्न अप्रोच ऑफ अकाउंटिंग एकदम हर जगह लगा के दिखा सकता हूं मैं तुमको, ठीक है। तो ये हो गया तुम्हारा कार्यक्रम, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पर एंट्री पास हुई wages account debit to wages outstanding account, ठीक है। नेक्स्ट है तुम्हारा प्रीपेड और अनएक्सपायर्ड एक्सपेंसेस। तो इसके लिए क्या एंट्री पास होती है, prepaid account debit to prepaid insurance. तो देखो जैसे मान लो मेरी जो इंश्योरेंस कंपनी है, अगेन मैं एग्जांपल लूंगा, वो इंश्योरेंस कंपनी ना थोड़ा अलग सिस्टम से चलती है। वो बोलती है कि मैं जो पेमेंट लेती हूँ वो एक जुलाई से लेकर अप्रैल मई जून, ठीक है, इकतीस जून तक की लेती हूँ, जनवरी फरवरी मार्च अप्रैल मई जून, सॉरी जून में तीस महीना होता है, तीस जून तक, मतलब उनका अकाउंटिंग ईयर कुछ ऐसा चलता है कि एक जुलाई से, या फिर उनका अकाउंटिंग ईयर छोड़ो, मैं एक जुलाई को गया था इंश्योरेंस करवाने के लिए, मैं एक जुलाई को गया था, तो मैं सालाना ईयरली प्रीमियम देता हूँ, ईयरली प्रीमियम, तो मैं एक जुलाई से तीस जून तक का पेमेंट करके आ गया था, मतलब एक साल पूरे बारह महीने की पेमेंट किया, लेकिन एक जुलाई से तीस जून तक की किया। तो मेरे को एक बात बताओ, एक जुलाई से इकतीस मार्च तक तो यही वाला साल है, इकतीस मार्च तक तो this year है, पर एक अप्रैल से लेकर अप्रैल मई जून, तीस जून तक तो नेक्स्ट ईयर हो गया, नेक्स्ट ईयर हो गया। तो इसका मतलब नौ महीने का जो प्रीमियम है वो इस साल का है, पर तीन महीने का प्रीमियम जो है वो प्रीपेड हो गया अगले साल का। तीन महीने का प्रीमियम क्या हो गया, प्रीपेड हो गया अगले साल का। तो एक बात बताओ, इस साल की सिर्फ एक्सपेंसेस मेरे को अकाउंट करना है, इस साल का इनकम अकाउंट करना है, तो मेरे को ये तीन महीने का जो मैं पेमेंट कर दिया हूं उसको मेरे को हटाना पड़ेगा, उसको मेरे को माइनस करना पड़ेगा, ठीक है। तो पीएनएल अकाउंट में मैं तुमको सिखा दिया हूं माइनस करते मैं तुमको जनरल एंट्री बता रहा हूं। तो पहले तो जो मैं पेमेंट किया, मैं क्या एंट्री पे, पे, पास किया हूं, एक जुलाई को, एक जुलाई को मैं क्या एंट्री पास किया हूं, इंश्योरेंस account debit to bank account, generally insurance bank से ही पे होता है, ठीक है। तो मान लो मैंने कितना पेमेंट किया, मैं बारह हजार की पेमेंट किया पूरे साल की, हर महीने का एक हजार, बारह हजार की पेमेंट किया, लेकिन इकतीस मार्च को जब मैं पहुंचूँगा तो मैं एक एडजस्टमेंट एंट्री पास करूँगा, क्योंकि तीन महीने का प्रीपेड है, तीन महीने का अगले साल का है, तो मैं इसको डेबिट कर, तो इसको क्रेडिट कर दूँगा, insurance I N S U R A N C E insurance account credit हो जाएगा, और डेबिट क्या होगा, प्रीपेड इंश्योरेंस अकाउंट। क्या डेबिट हो जाएगा, प्रीपेड इंश्योरेंस अकाउंट। कितने से डेबिट होगा, तीन महीने से। तो अगर बारह महीने का, ये देखो, अगर बारह महीने का बारह हजार है तो तीन महीने का कितना, तीन महीने का कितना, तीन हजार। तीन हजार से क्या हो जाएगा, प्रीपेड इंश्योरेंस। प्रीपेड इंश्योरेंस क्या है मेरा, एसेट है, प्रीपेड इंश्योरेंस मेरा एसेट है। तो देखो फिर से मॉडर्न अप्रोच लगा के दिखाऊं, देखो प्रीपेड इंश्योरेंस एसेट है, एसेट बढ़ा डेबिट हो गया। और वैसे ही इंश्योरेंस क्या है मेरा, एक्सपेंस है, इंश्योरेंस क्या है मेरा, खर्चा है। इस साल मैं जो खर्चा किया था वो कम हो गया, क्यों, क्योंकि वो इस साल का नहीं, वो अगले साल का है, तो देखो क्रेडिट हो गया। तो क्या हो गया, ये क्रेडिट हो गया। समझे मेरी बात? तो ऐसे यहाँ पर एंट्री पास होती है, एडजस्टमेंट एंट्री, कि मान लो मैंने जो पेमेंट किया था उसका कुछ हिस्सा प्रीपेड था, अगले साल का था, तो मैं उसको प्रीपेड इंश्योरेंस अकाउंट खोल के वहाँ डाल दूँगा। क्लियर हो गई ना बात, अंडरस्टैंडिंग बन रही है ना? डाउट होगा तो पूछ लेना, कोई दिक्कत की बात नहीं है। डाउट सपोर्ट twenty four into seven तुम्हारे पास अवेलेबल है, तुम डाउट पूछोगे तुमको चौबीस घंटे के अंदर रिप्लाई मिल जाएगा, ठीक है। तो ये हुआ, ठीक है। Next, accrued income. Accrued income का पहले मतलब समझो। यहां पर मैं हिंदी में लिख लेता हूं, इंग्लिश में भी लिख देता हूं, हिंदी में। The income which I earned but not yet received, ठीक है। देसी भाषा में, देसी इंग्लिश में लिख दिया मैं कि ऐसी इनकम जो मैं कमा लिया हूं पर मेरे को अभी पैसा नहीं मिला है, ऐसी इनकम जो मैंने अर्न कर ली है पर मुझे अभी तक पैसा नहीं मिला है, तो वो क्या होती है मेरी एक्रूड इनकम, मतलब ऐसी इनकम जिसमें मैंने कमा ली है पर मुझे अभी तक पैसा नहीं मिला है, ठीक है। तो सिंपल सी बात है, मैंने कमा ली है, कमा ली है मतलब मेरी इनकम हो गई है, इनकम हो गई है मतलब इनकम क्रेडिट होती है, तो टू इनकम, इनकम क्या हो जाएगी क्रेडिट, क्योंकि मैंने कमा ली है। डेबिट क्या होगा, डेबिट भैया एक एसेट बनाऊँगा मैं, जब तक मेरे को कैश नहीं मिल जाता मैं एक एसेट बनाऊँगा। चलो एक तुमको नॉर्मल सिनेरियो बताता हूँ। नॉर्मल सिनेरियो में तुम कुछ कमाते हो, जैसे मान लो तुमको कमीशन मिलता है, है ना। चलो मैं एग्जांपल लेता हूँ कमीशन का। तो मान लो तुमको कमीशन मिलता है, तो नॉर्मल सिनेरियो में तुम क्या एंट्री करते हो भैया, cash account debit to commission account. Cash क्या है मेरा, एसेट है, कमीशन क्या है मेरी इनकम है। मॉडर्न अप्रोच सेटिस्फाई कर रहा है कि नहीं पहले ये चेक करो। कैश मेरा एसेट है, एसेट बढ़ता है तो डेबिट होता है, हाँ भैया सेटिस्फाई कर रहा है। कमीशन मेरी इनकम है, इनकम भैया जब बढ़ता है तो क्रेडिट होता है, हाँ भैया मॉडर्न अप्रोच सेटिस्फाई हो रहा है, ठीक है। Plus cash account debit to commission account, ठीक है। अब यहाँ पर मेरे को कैश नहीं मिला तो कैश को हटा के मैं किसी एसेट को ही डेबिट करूँगा, और वह एसेट क्या होगी, accrued income account debit, accrued commission account debit.
Accrued commission account debit to commission account. तो वैसे यहां पर क्या लिख दूंगा मैं, accrued income account debit, accrued income account debit to income account. समझ में आ गई बात? Accrued income account debit to income account, मतलब इनकम जो एक्रू हो गई वो मेरी एसेट बन गई और इनकम जो है वो क्रेडिट हो गई। अब नेक्स्ट ईयर, नेक्स्ट ईयर मतलब जब भी मेरे को पैसा मिलेगा, अब जनरली ये एंट्री मैं कब पास करता हूँ, 31 मार्च को। तो मान लो जब मेरे को नेक्स्ट ईयर मतलब अगले साल जब मेरे को पैसा मिलेगा, मैं क्या एंट्री पास करूंगा, cash account debit to accrued income account. ये सब तुम लोग को नोट करना है ना, ये सब तुमको अपनी बुक में नोट करना है। तुम्हारी बुक में आधी आधी एंट्रियां दी है, मैं तुमको पूरी पूरी एंट्रियां बता रहा हूँ, ठीक है। तो cash account debit to accrued income, तुम कैश रिसीव होगा अगले साल तो ये एंट्री पास कर दोगे। समझ में आई बात, क्लियर हो गया? बिल्कुल। आत्मा का परमात्मा से मिलन हो रहा होगा तो मुझे जरूर बताएंगे, ठीक है। अगर आत्मा का परमात्मा से मिलन हो रहा होगा तो जरूर बताएंगे। हम्म, देखो कहाँ गया यार, कहाँ गया, अरे ये कहाँ पहुंच गया मैं, देखो यहाँ पहुंच गया मैं, मैं कहाँ गायब हो गया था मेरे को खुद ही नहीं पता। तो एक्रूड इनकम की ये देखो ये रही एंट्री। मैं तुमको हर एस्पेक्ट में एंट्री बता रहा हूं ताकि तुम्हारी अंडरस्टैंडिंग एट पार हो। नेक्स्ट नेक्स्ट हेड क्या है, इनकम रिसीव्ड इन एडवांस, मतलब ऐसी इनकम जो एडवांस में मेरे को रिसीव हो गई है। तो भाई ऑब्वियसली मैं एडवांस में पेमेंट करता हूं तो मैं प्रीपेड मान लेता हूं उसको, मेरा एसेट होता है। तो अगर मेरे को कोई एडवांस में दे दिया तो वो मेरी लायबिलिटी बन जाएगा। क्यों? क्योंकि मैंने काम नहीं किया, मेरे को एडवांस में पैसा मिल गया। तो पहले तो पैसा मिलने की एंट्री होगी cash account debit to to अब क्या, जैसे तुम्हारी बुक का एग्जाम्पल है रेंट, तो टू रेंट अकाउंट। तो मान लो मेरे को पंद्रह हजार की रेंट मिल गई, पंद्रह हजार की रेंट, और ये हर महीने एक हजार की मेरी रेंट होती है, तो एक साल का बारह हजार हुआ, मतलब तीन हजार मेरे को एडवांस में मिला है, तीन हजार मेरे को एडवांस में मिला है। तो जब तक ये रेंट का जो अमाउंट है, जैसे इस साल का तो पूरा मिल गया, पर अगले साल का तीन हजार मिल गया तो वो मेरा एडवांस है। तो इसको मैं कुछ ऐसे एंट्री पास करूंगा, rent account debit to rent in advance account, ठीक है। तो तीन हजार रुपए जो मेरा एडवांस रेंट है, मेरे को पंद्रह महीने का रेंट मिल गया था, जिसमें से बारह महीने, बारह तो इसी, इसी साल का था, पर तीन महीने का जो था वो अगले साल का था। तो उसको मैं रेंट <clears throat> तो उसको मैं रेंट इन एडवांस में डाल दूंगा। और देखो रेंट इन एडवांस मेरी क्या है, लायबिलिटी। भैया मॉडर्न अप्रोच एक बार टेस्ट करके देखें, यस, तो लायबिलिटी बढ़ती है तो क्रेडिट होती है। रेंट इन एडवांस मेरी लायबिलिटी है, रेंट इन एडवांस क्या है मेरी लायबिलिटी है, तो क्रेडिट हो जाएगी। समझ गए बात, ठीक है, क्लियर। मतलब कॉन्सेप्ट बैठ रहा है कि नहीं दिमाग में, ये बताओ मेरे को, ठीक है, जोरदार बैठ रहा है ना। अब अगले साल, अगले साल जब तीन महीना कंप्लीट हो जाएगा, अगले साल जब तीन महीना कंप्लीट हो जाएगा, मतलब एक एक करके जब महीने कंप्लीट होते जाएंगे, तो मैं रेंट इन एडवांस को फिर से रेंट में डालते जाऊंगा, क्योंकि रेंट मेरी क्या है, इनकम है। अभी इस सिचुएशन में रेंट मेरी इनकम है ना, तुम लोग सोच रहे हो कि भैया रेंट तो मेरा एक्सपेंस होता है, इस सिचुएशन में रेंट मेरी इनकम है। तो टू रेंट कर करके एक एक हजार करके तीन महीने में अगले साल में इसको डालते जाऊंगा, क्योंकि उसके साथ क्या होते जाएगा, मैं एक एक महीना गुजरते जाएगा तो मेरा रेंट जो है वो होते जाएगा, एक्रू होते जाएगा। तो इसीलिए अगले साल मैं धीरे धीरे उसको रेंट अकाउंट में फिर से डालते जाऊंगा, तो अगले साल ये एंट्री होगी। तो मैं तुमको पूरा आगे पीछे, मतलब आगे क्या होगा और पीछे क्या हुआ होगा सब बता दे रहा हूं, ताकि अंडरस्टैंडिंग नेक्स्ट लेवल पे जाए तुम्हारी, समझे, अंडरस्टैंडिंग नेक्स्ट लेवल, क्योंकि तुम प्रोफेशनल हो, तुमको भी ये आइडिया होना चाहिए, ठीक है। हम भी ऐसे ही पढ़ते थे, हम भी अपने टाइम में ऐसे ही पढ़ते थे, बिल्कुल घुस घुस के पढ़ते थे कि ऐसा क्यों हुआ, ऐसा क्यों हुआ। नेक्स्ट देखो डेप्रीसिएशन इजी है, depreciation account debit to fix asset. आखिरी दिन तुमको एडजस्टमेंट में दिया रहता है, दस परसेंट डेप्रीसिएशन मशीनरी में मार दो तो depreciation account debit to machinery account हो जाता है, ठीक है, मशीन से माइनस हो जाता है और पीएनएल अकाउंट के डेबिट साइड में क्या चले जाता है, डेप्रीसिएशन का तुम्हारा अमाउंट चले जाता है। बैड डेट्स सबसे जरूरी है, बैड डेट्स की चर्चा सबसे जरूरी है, तो बैड डेट्स के ऊपर हम चर्चा करने वाले हैं। तो देखो बैड डेट्स, ठीक है, थोड़ा सा पांच मिनट का हम ब्रेक लेते हैं, पांच मिनट का ब्रेक लेते हैं, फिर हम बैड डेट्स के ऊपर घनिष्ठ चर्चा करेंगे, ठीक है। चलो बेटा अब देखते हैं बैड डेट्स की ट्रीटमेंट हम लोग, ठीक है। और अच्छे से ब्रेक वेक ले लिए होगे तुम लोग पांच मिनट का, है ना। तुम लोग मतलब पांच मिनट का ब्रेक मतलब ये कि तुम लोग वीडियो पॉज करके पांच मिनट का ब्रेक ले सकते हो वॉशरूम वगैरह का, ठीक है। इसका मतलब ये, इसका मतलब ये नहीं है कि तुम लोग पॉज करके वीडियो निकल लिए, घूमने फिरने एक दो घंटे बाद आके प्ले कर रहे हो, ऐसा नहीं करना। तो देखो बैड डेट्स की जब हमको ट्रीटमेंट करनी है ना, तो हमको दो एस्पेक्ट पे बात करना पड़ेगा। पहले क्या है, only bad debts, only bad debts, और दूसरे में क्या है, when bad debts along with, along with provision, provision for bad debts, ठीक है। तो जब सिंपल बैड डेट है और जब प्रोविजन फॉर बैड डेट्स भी तुमको दिया हुआ है क्वेश्चन में, तो ऐसा सबसे पहले बैड डेट्स का मतलब जिन बच्चों को नहीं पता उनको बता दूं, बैड डेट्स का मतलब होता है बुरे डेटर्स। सिंपल शब्दों में बोलूं तो बुरे डेटर्स। बुरे डेटर्स कौन होते हैं? वो जो हमको पैसा नहीं देते, जो, जो हमको पैसा नहीं देते वो कौन होते हैं? हमारे बुरे डेटर्स, हमको पैसा नहीं दिए यार, बुरे डेटर्स, ठीक है। तो देखो जब सिर्फ बैड डेट्स है उसमें भी दो सिनेरियो बनेगा। सिनेरियो नंबर वन, जब bad debts given in trial balance, पूरा लिख देता हूं नहीं तो फिर तुम लोग भी क्या है, when bad debts given in trial balance, जब तुमको बैड डेट्स ट्रायल बैलेंस में गिवन है, और दूसरा situation when bad debts given in additional information, in additional information, ठीक है। तो इसमें भी दो केस बनेगा कि जब बैड डेट्स ट्रायल बैलेंस में गिवन है तो इसका डिफरेंस अंतराल तुमको पता हुआ है, हम तुमको पहले भी बता दिए, एक बार जल्दी से रिमाइंड करा देते हैं कि जब कोई भी आइटम ट्रायल बैलेंस के अंदर दिया हुआ होता है तो इसका मतलब होता है कि उसकी एंट्री ऑलरेडी पास हो चुकी है, उसकी एंट्री ऑलरेडी पास हो चुकी है। जब कोई भी आइटम कहां दिया रहता है, ट्रायल बैलेंस के अंदर दिया रहता है, और जब कोई भी आइटम ट्रायल बैलेंस के बाहर होता है इसका मतलब अब हमको उसकी एंट्री पास करनी है, उसकी एंट्री अभी तक पास नहीं हुई है। तो जब bad debts given in the trial balance वाला सीन होगा तब क्या होगा, देखो तो सिंपल सी बात है, क्या एंट्री पास हो गई होगी, क्या एंट्री पास हो गई होगी भैया, बैड डेट्स की एंट्री पास हो गई होगी। तो बैड डेट्स की एंट्री क्या होती है, bad debts account debit to debtors account, to debtors account. तो ये कौन सा सिचुएशन है, ये वाली एंट्री पास हो चुकी होगी, ठीक है। तो कौन सी एंट्री अभी पास होगी, अभी एंट्री पास होगी ट्रांसफर की, तो profit and loss account debit to bad debts account, profit and loss account debit to bad debts account. तो अब कौन सी एंट्री पास होगी कि प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में अब ट्रांसफर होगा बैड डेट्स, ठीक है। तो अभी हमारी ये वाली एंट्री राइट नाउ ये वाली एंट्री पास होगी, ठीक है, ये वाली एंट्री पास हो चुकी होगी, तो ये वाली एंट्री अभी पास नहीं करना है, अभी हमको सिर्फ ये वाली एंट्री पास करना है। दूसरे सिचुएशन में तुम्हारा बैड डेट्स एडिशनल इंफॉर्मेशन में दिया, एडिशनल इन्फो में मतलब अभी बैड डेट्स की एंट्री पास नहीं हुई है, तो पहले तुम बैड डेट्स की एंट्री पास करोगे, bad debts account debit to debtors account, ठीक है। और दूसरी सिचुएशन में तुम उसको प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में ट्रांसफर करोगे, profit and loss account debit to bad debts account. तो दोनों में डिफरेंस क्या होने वाला है, डिफरेंस यही होने वाला है कि जब यहां पर तुम बैलेंस शीट बनाओगे तब यहां पर डेटर जितना भी होगा, मान लो दस हजार का डेटर्स है तो दस हजार ही लिखाएगा। क्यों? क्योंकि अगर एंट्री पास हो गई इसका मतलब डेटर से ऑलरेडी बैड डेट्स माइनस हो चुका है, एंट्री पास हो गई इसका मतलब डेटर से ऑलरेडी बैड डेट्स माइनस हो चुका है। पर इस सिचुएशन में एंट्री पास होगी तो तुम जब तक डेटर लिखोगे दस हजार तो उसमें से मान लो दो हजार का बैड डेट्स है तो दो हजार का बैड डेट्स माइनस करके आठ हजार दिखाओगे बाहर। क्यों? क्योंकि डेटर्स, क्योंकि अगर बैड डेट्स तुम्हारा एडिशनल इंफॉर्मेशन में दिया मतलब एंट्री पास नहीं हुई है, और एंट्री पास नहीं हुई है मतलब डेटर से माइनस अभी तक नहीं हुआ है, तो अब एंट्री तो पास करोगे। तो इसीलिए तो मैं तुमको बोलता हूँ देसी भाषा में एक ट्रिक क्या है कि ट्रायल बैलेंस के अंदर कोई भी आइटम है वो कहीं भी एक जगह जाता है, पर ट्रायल बैलेंस के बाहर कोई भी आइटम है तो वो दो जगह जाता है। तो दो जगह कहाँ जाएगा, एक तो पीएनएल अकाउंट के डेबिट साइड जाएगा ये वाला ये वाला बैड डेट्स, और दूसरा डेटर से माइनस भी होगा बैलेंस शीट में, दोनों होगा क्योंकि अभी एंट्री पास नहीं हुई है। तो पहले इसको लिख लो फटाक से, पॉज करो लिखो, हो गया, लिख लिए। अब दूसरे सिचुएशन में bad debts along with provision for doubtful debts account, provision for bad and doubtful debts account. तो इसका मतलब पहले हम जानते हैं क्या होता है कि provision for bad and doubtful debts का मतलब क्या होता है, पहले हम ये समझ लेते हैं। एक सेकंड रुकना, देखो मैं तुम लोगों को पहले मतलब बता दूं प्रोविजन फॉर डाउटफुल डेट्स, और थोड़ा सा अगर बैकग्राउंड नॉइस तुम लोग को आ रहा है तो उसको इग्नोर करना। देखो provision for bad and doubtful debts क्या होता है, देखो कई बार ऐसा होता है, कई बार नहीं हर बिजनेस में ऐसा होता है, मेरे खुद के साथ भी ऐसा होता है, क्योंकि तुमको पता है लोकल लेवल पे मैं जो ट्यूशन पढ़ाता हूँ या कोचिंग पढ़ाता हूँ तो बैड डेट्स होते हैं। बैड डेट्स मतलब जो स्टूडेंट्स होते हैं उन लोग पढ़ के फीस नहीं देके जाते हैं। अब देखो हम भी टीचर है यार, कितना बोले, मतलब ठीक है यार बोल बोल के बोल बोल के थक जाते हैं, पर अब स्टूडेंट नहीं मान रहे तो क्या करें, तो आधे में, कभी आधे साल में, कभी आठ महीने में सिलेबस में जल्दी थोड़ा खत्म कर देता हूँ ताकि दो तीन बार रिविजन कर लें अच्छे से, तो उन लोग आधे में छोड़ के चले जाते हैं। तो हर बिजनेस की यही कहानी है कि बैड डेट्स तो तुम्हारा होके रहेगा। तो हर साल तुम्हारा मान लो अप्रोक्सीमेटली पांच दस परसेंट का बैड डेट्स होता है, तो हर बिजनेस को अपना अप्रोक्सीमेट पता होता है कि हर साल टोटल अमाउंट में से जितने भी डेटर्स होंगे पांच परसेंट वाले धोखा जरूर देंगे, पांच परसेंट वाले लोग धोखा जरूर देंगे। तो हम लोग क्या करते हैं, एक प्रोविजन बना के चलते हैं। प्रूडेंस और कंजर्वेटिज्म प्रिंसिपल तुमको पता है क्या होता है, यहां पर लिख लो अगर नहीं पता है तो, या भूल गए हो तो लिख लो। प्रूडेंस।
प्रूडेंस क्या बोलता है? प्रूडेंस और कंजर्वेटिज्म प्रिंसिपल है उसका नाम। क्या बोलता है? Provide for, provide for all anticipated losses but don't provide for, but don't provide for any anticipated gains. तो ये प्रूडेंस और कंजर्वेटिज्म प्रिंसिपल बोलता है कि आपको अगर ऐसा लग रहा है कि आपका कोई लॉस हो सकता है फ्यूचर में, अगर आपको ऐसी फीलिंग आ रही है कि आपका फ्यूचर में कोई लॉस हो सकता है तो आप उसको अभी से लिख के रख लो, पर अगर आपको लगता है फ्यूचर में आपका कोई गेन हो सकता है तो उसको लिख के मत रखो। ये तुम्हारा प्रूडेंस और कंजर्वेटिज्म प्रिंसिपल बोलता है accounts का। तो यहाँ पर है when bad, bad debts along with provision account, तो प्रोविजन हम बनाते इसलिए कि हमको ऐसा लग रहा है कि फ्यूचर में लॉस हो सकता है तो अभी से हम सिक्योर्ड हो जाए। तो जब प्रोविजन अकाउंट मेंटेन होता है तो सबसे पहली बात, प्रोविजन कैसे बनता है? भैया हमको इतना तो पता है प्रोविजन पीएनएल अकाउंट के डेबिट साइड आता है, तो यस प्रोविजन सबसे पहले बनता है profit and loss account debit to provision for, to provision for bad debts account, ठीक है। तो ये तुम्हारा प्रोविजन बन गया। चलो एक एग्जांपल के साथ लेते हैं, इमेजिनरी एग्जांपल। मान लो 10 लाख के तुम्हारे डेटर है, ये मेरा यूनिवर्सल एग्जांपल है 10 लाख, और एकदम इजी इजी फिगर में लेता हूं ताकि अंडरस्टैंडिंग बने। और मान लो हर साल 10% अप्रोक्सीमेटली ऑन एन एवरेज 10% debtors bad debts करते हैं, तो मैंने 1 लाख का प्रोविजन बना दिया, ठीक है, 1 लाख का मैंने प्रोविजन बना दिया। अब एक्चुअल में जो बैड डेट्स हुआ वो हो गया मेरा 60,000 का। 60,000 का मेरा बैड डेट्स हुआ, तो बैड डेट्स की एंट्री क्या होती है? वही normal bad debts account debit, bad debts account debit to debtors account, to debtors account. तो ये कितने की हो जाएगी? 60,000 की मेरी बैड डेट्स की एंट्री हो गई। क्लियर हुई बात? 60,000 की मेरी क्या हो गई? बैड डेट्स की एंट्री हो गई। एक सेकंड, हेलो, देखो समझ गए? तो bad debts account debit to debtors normal entry होती है। अब तुम लोग एक बात को समझो, पिछली सिचुएशन में क्या हो रहा था, जब प्रोविजन अकाउंट नहीं बन रहा था तो बैड डेट्स को हम डायरेक्टली कहां ट्रांसफर कर रहे थे? पीएनएल में। क्यों? क्योंकि बैड डेट्स हमारा लॉस है, पीएनएल के डेबिट साइड उतरेगा वो। लेकिन अब इस सिचुएशन में समझो कि अगर मैं प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बना रहा हूं तो ऑलरेडी मैं 1 लाख रुपए अपनी शंका के कारण प्रोविजन के नाम से पीएनएल में ट्रांसफर कर चुका हूं। 1 लाख रुपए ऑलरेडी ट्रांसफर हो चुका है प्रोविजन के नाम से। अब सोचो बैड डेट्स भी ट्रांसफर हो गया 60,000 का, तो भाई टोटल लॉस 1,60,000 हो जाएगा, जबकि 1,60,000 का लॉस हुआ ही नहीं है। लॉस कितने का हुआ है? एक्चुअल 60,000 का लॉस हुआ है, और एंटिसिपेटेड जो था वो 1 लाख था, पर उसमें से सिर्फ 60,000 का लॉस हुआ। तो इस सिचुएशन में जब प्रोविजन अकाउंट बनता है तो बैड डेट्स को पीएनएल में ट्रांसफर कभी नहीं करना। कहां ट्रांसफर करोगे? मतलब बैड डेट्स कहां से कवर होगा? प्रोविजन से कवर होगा। क्यों? क्योंकि मैंने ये 1 लाख का गुल्लक बनाया था। चलो मान लो मैंने 1 लाख रुपए का गुल्लक बना के रखा था कि अगर हुआ, अगर हुआ तो इस गुल्लक से पैसा निकाल लूंगा, तो बस 60,000 हुआ ना, तो 60,000 रुपए इसी गुल्लक से बाहर निकलेगा। This is my गुल्लक, this is my 1 lakh रुपए का गुल्लक, इसी में से 60,000 बैड डेट्स का अमाउंट बाहर निकलेगा। और एंट्री क्या बनेगी? थर्ड एंट्री देखो क्या बनेगी, प्रोविजन for bad debts account debit, provision for bad debts account debit to bad debts account, to bad debts account कितना, साठ हजार रुपए, साठ हजार रुपए, और ये बैड डेट्स क्लोज हो जाएगा। अब तुम लोग पूछे भैया तो बैलेंस शीट में क्या प्रेजेंटेशन होगी, तो बैलेंस शीट में देखो बैड डेट्स पीएनएल में तो डेबिट साइड नहीं आएगा, प्रोविजन बस आएगा। बैलेंस शीट की जो प्रेजेंटेशन होगी वो तुम्हारी ऐसी होगी कि तुम डेटर्स लिखोगे, डेटर्स कितने के थे, दस लाख के थे, उसमें से माइनस करोगे प्रोविजन और माइनस करोगे बैड डेट्स। तो देखो कितना कितना डेबिट हुआ जरा समझो, बैड डेट साठ हजार से डेबिट हुआ तो साठ हजार का बैड डेट्स माइनस हो जाएगा, और जो प्रोविजन है, प्रोविजन कितना बचा, ये देखो प्रोविजन बना एक लाख का था, साठ हजार यूज हो गया, तो कितना बचा है, चालीस हजार का प्रोविजन बचा हुआ है, तो चालीस हजार का प्रोविजन माइनस हो जाएगा। और टोटल तुम्हारा जो एंटिसिपेटेड था कि नौ लाख के डेटर से मेरे को पैसा मिलेगा, तुम पहले क्या एज्यूम किए थे कि दस परसेंट वाले धोखेबाज हैं, दस परसेंट वाले धोखा देंगे, नब्बे परसेंट वाले दे देंगे, तो दस लाख में से अल्टीमेटली काम, काम वही हुआ कि नौ लाख रुपए तुमको लग रहा है मिलेगा, और जो तुम्हारा जो एक लाख का तुम्हारा बैड लग रहा था वो बैड डेट्स के नाम से साठ हजार और प्रोविजन के नाम से चालीस हजार क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। ठीक है, तो इतना तुम लिख के रख लो, लिख लो इसको। ठीक है, तो ये तुम्हारा पूरा होल कार्यक्रम है बैड डेट्स का। वैसे बैड डेट्स इंटर में तुमको डेप्थ में है, बेसिकली डिस्काउंट ऑन डेटर्स एक और टॉपिक आ जाएगा, कुछ उसमें मजेदार, मतलब ऐसा नहीं कुछ एक्स्ट्रा है, डिस्काउंट ऑन डेटर्स हम अभी पढ़ेंगे, एक बार ये वाला टॉपिक खत्म कर ले, डेटर्स बैड डेट्स में यहीं से कंटिन्यू करूंगा, यहीं से कंटिन्यू करूंगा। ठीक है, तो देखो यहां पर देखो बैड डेट्स की entry, bad debts to debtor, और ये प्रोविजन फॉर बैड डेट्स की एंट्री तुमको शॉर्ट में दी होगी, profit and loss to provision, मैं तुमको डेप्थ में समझा दिया। ठीक है, यहां पर देखो एक क्वेश्चन इलस्ट्रेशन नंबर फोर लगे हाथ देख लेते क्या बोल रहा है। Following items appear in the trial balance इकतीस मार्च दो हज़ार पंद्रह, बोल रहा है सन्ड्री डेटर्स फोर्टी टू के, बैड डेट्स तीन हजार पांच सौ। मेरे को एक बात बताओ ये क्या है, ट्रायल बैलेंस। ट्रायल बैलेंस के अंदर है, मतलब ये ऑलरेडी एडजस्टेड है, मतलब इसकी एंट्री पास हो चुकी है, सिर्फ पीएनएल अकाउंट के डेबिट साइड जाएगा, ये पीएनएल के डेबिट साइड जाएगा और ये जाएगा मेरा बैलेंस शीट में। ठीक है, आगे देखो, after the trial balance was prepared it was found that a debtor Z will not be able to pay दो हजार बिकम हिज इंसॉल्वेंसी। अब एक बात बताओ ये दो हजार क्या है, ये दो हजार बैड डेट्स है, बट कब का बैड डेट्स है, एडिशनल इन्फो का बैड डेट्स है, मतलब इसकी एंट्री अभी पास नहीं हुई है, तो इसकी एंट्री अभी मैं पास करूंगा। ठीक है, और create six percent provision for bad debts, और बोल रहा है छह परसेंट का प्रोविजन बनाओ। ठीक है, तो वो भी बना लेते हैं, बोल रहा है एडजस्टमेंट एंट्री पास करो और शो करो कि ये प्रॉफिट एंड लॉस और बैलेंस शीट में कैसे अपीयर होगा। तो पहली एडजस्टमेंट एंट्री क्या होगी, देखो पहली एंट्री होगी bad debts account debit to debtors account दो हजार। ट्रायल बैलेंस वाली एंट्री यहां नहीं होगी, क्यों, क्योंकि उसकी एंट्री ऑलरेडी पास हो चुकी होगी। और एक एंट्री कौन सी पास होगी, प्रोविजन की, तो PNL account debit, profit and loss account debit to provision for बैड डेट्स अकाउंट। अब इसका समझो, देखो एडजस्टमेंट मैं यहीं पर दिखा देता हूं तुमको शॉर्ट में। 42,000 के डेटर, डेटर्स थे मेरे पास ट्रायल बैलेंस में। अभी नया नया बैड डेट्स कितना हो रहा है, 2000 का, तो इसको माइनस करो, कितना आ रहा है, 40,000। अब ये जो 40,000 तुम्हारे डेटर्स आ रहे हैं, इसका तुमको 6% प्रोविजन बनाना है। अभी जो तुम्हारे पास प्रेजेंट डेटर होते हैं ना, उसका 6% बनता है, तो 40,000 का 6% कितना होता है, सिक्स फोर ज़ा twenty four, twenty four hundred, twenty four hundred के प्रोविजन बन गए। समझ गए? बोल रहा है बैलेंस शीट में दिखाओ, तो बैलेंस शीट में डेटर ऐसे दिखेगा, देखो बैलेंस शीट में डेटर ऐसे दिखेगा कि 42,000 के डेटर से माइनस कर दो बैड डेट्स कितने का, 2000 का, और माइनस कर दो जो तुम प्रोविजन बनाए हो, प्रोविजन कितने का बनाया हो, 2400 का, तो इसको तुम माइनस करके दिखाओगे बैलेंस शीट में तो कितना बनेगा, 42,000 माइनस दो हजार चालीस हजार माइनस चौबीस सौ रुपए, तो तुम्हारे जो डेटर दिखेंगे वो 37,600 के दिखेंगे। पीएनएल अकाउंट की मैं बात करूं, प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में तुम्हारा एक वो पुराना वाला बैड डेट्स आएगा, पुराना वाला बैड डेट्स कितना था, 3500 का, 3500 का। एक न्यू बैड डेट्स आएगा, प्लस बैड डेट्स जो नया हुआ 2000 का, प्लस जो तुम प्रोविजन बनाया हो वो आएगा, प्लस मत के प्लस मत दिखाओ, अलग से दिखाओ। तो इसको दिखा दो पहले, कितना हो गया, तीन चार पांच, पांच हजार पांच सौ हो गया, और एक प्रोविजन दिखा दो कितने का, 2400 का। क्वेश्चन खत्म, पैसा हजम। ठीक है, तुमको कहाँ कहाँ दिखाने बोला था, तुमको बोला था भैया इसको तुम दिखा दो पीएनएल। तो देखो एंट्री तुम्हारी ये एक दो पास हुई है, ठीक है, तो ये दो एंट्री तुम्हारी पास होगी, क्लियर। ये देखो तुम्हारा 3500 2000, ये तीनों को प्लस करके दिखा दिया है, तुमको तीनों को प्लस करके दिखाने की आवश्यकता नहीं है, तुम प्रोविजन को अलग दिखा देना और बैड डेट्स को अलग दिखा देना, क्योंकि दोनों अलग आइटम है। ये देखो बैलेंस शीट में तुम्हारा बैड डेट्स माइनस होगा। अब एक चीज ध्यान रखना, गलती से भी ये 3500 को माइनस मत कर देना, गलती से भी ये 3500 माइनस कर, मत कर देना। क्यों? क्योंकि ट्रायल बैलेंस के अंदर मतलब ऑलरेडी माइनस है। अरे यार तुम समझ नहीं रहे हो मेरी बात को, ट्रायल बैलेंस के अंदर मतलब ऑलरेडी माइनस हो चुका है, ठीक है, तो इसलिए तुमको उसको दिखाने की जरूरत नहीं है, ठीक है। और ये 2400 भी माइनस कर देना, तो 37600 तुम्हारा एसेट में डेटर्स का बैलेंस आ जाएगा। समझ गए क्या बात? यस, तो क्वेश्चन खत्म, पैसा हजम। नेक्स्ट इलस्ट्रेशन नंबर 5 देखो, सन्ड्री डेटर्स 42 के हैं, बैड डेट्स 3500 का है, ओल्ड प्रोविजन है। ओहो मजा खिला दिया क्वेश्चन ने। ओल्ड प्रोविजन है 3800 का, मतलब पहले से कुछ तो भी प्रोविजन मैं बना के रखा हूं। एडिशनल इन्फो में बोल रहा है बैड डेट्स 2000 का है, एडिशनल बैड डेट्स, और मेंटेन करने बोल रहा है provision for bad and doubtful debts account 10% of debtors, तो नया प्रोविजन भी है। तो गेम समझो, ये कौन सा प्रोविजन है, ओल्ड प्रोविजन, ये कौन सा प्रोविजन है, न्यू प्रोविजन, ये कौन सा प्रोविजन, न्यू प्रोविजन। तो अब समझना गेम कैसे चलता है। अब देखो मैं तुमको पहले वर्किंग दिखा रहा हूं। 42,000 के डेटर्स हैं, ठीक है, ये 3500 पहले से माइनस हो चुका होगा, लेकिन 2000 नए हुए, तो मेरे पास अब डेटर्स कितने के बचे, दो हजार अभी नया नया बैड डेट्स हुआ है तो फोर्टी थाउजेंड का डेटर मेरा बचा हुआ है। इसका दस परसेंट मेरे को प्रोविजन बनाना है, तो प्रोविजन कितना आ गया चार हजार, ठीक है। तो देखो चार हजार का प्रोविजन आ गया, पहले से कितना बना के रखा हूं थर्टी एट हंड्रेड, मतलब मेरे को एक गुल्लक बनाना था, समझो मेरे को एक गुल्लक बनाना था जिसमें मेरे को चार हजार रुपए डालना है। ये देखो क्या बोल रहा है क्वेश्चन, बोल रहा है मेंटेन करो provision for bad and doubtful debts दस परसेंट, तो मतलब मेरे को चार हजार का गुल्लक बनाना है। एक बात बताओ, क्या पहले से गुल्लक में अड़तीस सौ रुपए है? क्या पहले से गुल्लक में थर्टी एट हंड्रेड पहले से है? यस भैया, तो सिर्फ दो सौ रुपए और ऐड होगा, समझे मेरी बात, सिर्फ दो सौ रुपए और ऐड होगा। क्यों? क्योंकि मेरे को गुल्लक में चार हजार चाहिए, थर्टी एट हंड्रेड ऑलरेडी है, मतलब टू हंड्रेड मोर ऐड होगा, टू हंड्रेड मोर ऐड होगा। तो समझे बात। तो एंट्रियां कुछ ऐसी होगी, पहली एंट्री तो वही होगी बैड डेट्स जो नया वाला हुआ है, तो bad debts account debit to debtors account दो हजार रुपए जो अभी नया नया बैड डेट्स हुआ है, और न्यू प्रोविजन की एंट्री होगी profit and loss account debit to provision for bad debts account, कितना कितना आ जाएगा चार हजार रुपए, ठीक है। अब एक बात बता दूं तुमको, ओल्ड प्रोविजन जो रहता है ना उसका क्रेडिट बैलेंस रहता है और वो पीएनएल अकाउंट के क्रेडिट साइड हम डाल देते हैं, तो उसका नेट इफेक्ट दो सौ आएगा। देखो कैसे प्रूफ करके दिखाता हूं, ये देखो प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाया, पहले बैड डेट्स लिख लेता हूं। ओल्ड कितना है बैड डेट्स पैंतीस सौ ही था। न्यू बैड डेट्स जो हुआ है मेरा, न्यू बैड डेट जो मेरा हुआ है वो कितने का हुआ है दो हजार रुपए का। तो टोटल जो मेरा बैड डेट्स आ गया वो कितना आ गया, टोटल बैड डेट्स मेरा पांच हजार पांच सौ का आ गया। प्रोविजन जो न्यू प्रोविजन बना है वो कितने का बना है चार हजार का। ओल्ड प्रोविजन में क्या बोला हूं तुम लोग को, ओल्ड प्रोविजन लिख के रख लो, न्यू प्रोविजन डेबिट साइड दिखाना है, ओल्ड प्रोविजन क्रेडिट साइड दिखाना है। कितने का थर्टी एट हंड्रेड। अब एक बात बताओ, चार हजार माइनस तीन हजार आठ सौ, नेट इफेक्ट कितना आया दो सौ डेबिट साइड, नेट इफेक्ट कितना आया दो सौ डेबिट साइड। तो यही गेम था इसका, समझ गए। अल्टीमेटली मेरे को दो सौ से इसको बढ़ाना है, तो दो सौ रुपए कहां डाल दिया मैं, डेबिट साइड डाल दिया। क्लियर हो गई बात। तो यही कार्यक्रम इस क्वेश्चन में करने बोला था। ये देखो पीएनएल अकाउंट, ठीक है, तो ये देखो ये बैड डेट्स है, ये एडिशनल बैड डेट्स, ये टोटल डाल दिया। ये देखो ये न्यू प्रोविजन, यहां पर तुम्हारी बुक में क्या किया, ओल्ड प्रोविजन को माइनस कर दिया यहां पर, ये देखो लेस लिखा है ओल्ड प्रोविजन को। तुम अगर इसको इधर भी दिखाओगे तो बात वही होगी, तुम उसको इधर भी दिखाओगे तो बात वही बनेगी, ठीक है। वैसे ही तुम्हारा बैलेंस शीट में ये देखो debtors, new bad debts minus new provision minus thirty six thousand दिख रहा है। मैं तुमको ये चीज पहले भी बता चुका हूं कि तुम्हारा जो नया बैड डेट्स है तुमको वो माइनस करना है, ट्रायल बैलेंस के अंदर वाला बैड डेट्स माइनस नहीं करना है। क्यों? क्योंकि वो ऑलरेडी माइनस हो चुका है, क्योंकि वो ऑलरेडी माइनस हो चुका है। तो न्यू बैड डेट्स को माइनस कर दोगे, ठीक है, और न्यू प्रोविजन को माइनस कर दोगे तो तुम्हारा थर्टी सिक्स थाउजेंड का बैलेंस तुमको बाहर में दिख रहा है। क्लियर हो गई बात, ठीक है। तो अब provision for discount on debtors है, तो एक काम करते हैं, अभी बहुत ज्यादा हो गया तो इतना टॉपिक तुम रिवाइज करके रखना, इतना टॉपिक तुम रिकैप करके रखना, फिर नेक्स्ट वीडियो से हम लोग आगे के टॉपिक्स को कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। तो इस वीडियो हम लोग यहीं पर करते हैं। God bless you, take care, bye bye.